दिल्ली से एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है एक लड़के की पीट पीट कर हत्या कर दी गई लड़की से दोस्ती पर दोस्तों ने धोके से बुला कर लड़के की बेहरैमी से पिटाई की बाद में अस्पताल में उसकी मोथ हो गई इस मामले में दो आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है जबकि तीन नाबालिक हिरासत में है बताया जा रहा है कि कोचिंग में साथ पढ़ने वाली लड़की से लड़के की दोस्ती पर परिवार को सक्त एतरास था पुलिस ने तीन नाबालिकों समेट पांच लोगों को हत्या के आरोप में पकड़ा है कहा जा रहा है कि मृतक राहूल आरोपि की बेहन से प्यार करता था जिसका लड़की के घरवाले विरोध कर रहे थे लड़का और लड़की अलग-अलग समुदाय से है इसलिए पुलिस ने शांतिकी अपील की दरसल 7 अक्तूबर को उत्तरी पस्चमी दिल्ली के आदर्श नगर के मूल्चंद कालोनी में रहने वाले 18 साल के राहूल को ट्यूशन पढ़ाने के बहाने कुछ लोगों ने बुलाया राहूल सिस्टीवी फुटेज में जाता हुआ दिख रहा है और फिर थोड़ी ही दूरी पर उसकी इतनी पिटाई की गई कि उसकी मोत हो गई पुलिस को मोत के सूचना बाबु जग जीवन राम अस्पताल से मिली पोस्ट माटर में पता चला कि आत फटने से उसकी मोत हुई है पता चला है कि राहूल की हत्या प्रेम परसंके चलते हुई उत्तरी पस्चमी दिली के DCP विजियनता आरिया ने कहा कि जाच के दूरान पता चला कि मरी तक राहूल की जहां गिरपूरी में रहने वाली एक लड़की से दोस्ती थी इसके चलते लड़की के भाई और उसके रिष्टेदारों ने उसको पीटा है जिससे उसकी मोथ हो गई आपको बता दे कि राहूल घर में रहे कर टूशन पढ़ाता था और बीए सेकिंडियर का छात्र था परिजनों का अरोप है कि आ अब्दुल महर समेथ पांच लोगों को पकड़ लिया है आरोपयों में तीन नाबालिक है पुलिस ने राहूल के चाचा धरमपाल के बयान पर हत्या का मामला दर्च किया है इसके साथ ही पुलिस ने गोलु का मोबाइल फोन अपने कबजे में लेकर अंजान नंबर से आई पुलिस बल्की तैनाती करती गई पिता संजी ने बताया कि जिस लड़की की बात सामने आ रही है उसके बारे में वह कुछ नहीं जानते राहूल ने कभी इस बारे में कोई बात नहीं की थी उन्होंने कहा कि अगर ऐसा कुछ है तो पुलिस संबंदित लड़की से पूस्त की जा रही है ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बैल इकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ शेर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वादी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और फानेस्ट बैंक्वेट हॉल जोती गार्डन जबीड बैंक्वेट्स एंटर्प्राइब